कि नमस्कार दोस्तों परमाज केशन की यिटीव चनल पे आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं आज बात करेंगे यहां पर गडित सिकष्षण से आप लोगों को पता है कि सीट ट में आप लोगों को 15 नमबर मिलते हैं और 30 नमबर का पेपर होता है जिसमें से पैडा गोजी करेंगे इस पे भी विचार करेंगे लिखिन उसे पहले बता दें कि आज के जो सीजन होने वाले हैं जो क्लास होने वाली सबसे महत्तपूर गड़ी सिक्षण की होने वाली है तो क्या करें जल्दी से आजाए सभी लोग और परसनों को सौल करने के लिए तयार हो जो जी किसी भी राजी में आप जाके जो जो टीचर की वैकेंसी उसे देख सकते हैं तो जहां पर हम उसी जबिस बात करेंगे उससे पहले बता दें कि जो भाई बहन हो नए है अभी तक हमारे च्रीज को सबस्क्राइब करने के साथ साथ क्या करीए वेल आइकन का भी बटन बटन अधिक लोग आएंगे तो आप लोग भी परसनों को सालब करने का परयास करेंगे अच्छे तरीके से क्योंकि तब कम्पिटीशन चलेगा कि किसका सही हो रहा है किसका गलत हो रहा है तो एक बार अपने-पने ग्रूपों में सेयर करके देख लिजिए साहथ सभी लोग आप लोगों पता दिया गया है कि गडित जो होती है बौधिक अस्तर पर काम करती है तो अब देखिए ऑप्सन में मिलता जुलता क्या एक पहला करा की अलंकारिक तकी अलंकारिक करता है किसी भी चीज को आप सजा के रखते हैं तो यहां पर गडित की सौल्व करने का परया आप बुद्धी के द्वारा ही इस परसणों को सॉल्व करते हैं अब जैसे दिया जा कि दो और रहुजदी कि ऐसे निस्कार्ण है जिसमें काले जाते है हैं जी से अफिकर निसकर्ण निकार्ण जाते हैं सब्सक्या जाएं जाएगा हमारा यहां लिए पर चौथे के साथ जाएगा पीर्स निकाल है आगे बढ़ते हैं निक्ष पर लाइक कर जिए सभी विलोग को डिपने लोग एए तीसरा क्या कर आ है इटें तीसरा यह करा है कि एप 15 eh इसंड होना है प्लोगले उसे श्रावांगियं कंजिदें कि फाल सम्बंध में यह सांब 20 को है बात किया है कि अन्य विषिएं से सहसंवन के अन्य विश्यों जैसे घडित हो गया है मुझाण अब कर सकते हैं जोना कि चाहिए इस से क्या होता है कि चाहतरों का दिर्ष्टीकोड बिस्तरित जब परियोग कर सकते हैं बिना आप सोचे समझें अगर उपर यूग तो सभी दिया है तो आप क्या करिए राइट टेंसर मार दीजे चौथा जो की राइट टेंसर होगा हमारा चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर देख लेते हैं चौथा परसन नमारे यहां पर क्या करा है जो कि बहुत ही अहम प्रस नमेंसे कोई नहीं तो राइट एंसर यहां पर क्ई होगा जल्दी से बताइए कि कि वस्तुनिष्ट का मतलब देखिए नियम और निसकर्स होते हैं यह रहे हैं यह चार परसन चेल रहा है ठीक है यह इसमें का यानिक सभी मिठी निकाल सकते हैं तो राइट टेंसर यहां प किस उद्देश की पराप्ति करता है कोशल की पराप्ति करता है अनुपर योग की बात करता है अब करा कि खैव बात क्या किया कि कबड़नें और सिधनतों के इहां फ़र करेगा तो विकास करेगा तो कि ये जो परसन में उसके बारे बारे में क्या करेगा जानने का परियास करेगा और सिधान्तों के अर्ष को समझेगा और अधिगम मिस होता है आप लोगों को सीखना होता है ठीक के सीखना होता है अधिगम मिस तो यहां पर देखिए हमारा बात यह क्या कि उद्देश की प्राप्ति किसके लिए कर सकता है तो उद्देश क यहां पर जायेगा हमारा सीधी सीधे चोथे के साथ जाएगा राइट एंसर होगा और चलिए आगे बढ़ते हैं नेख्ष यहां पे छठ़ा प्रसन क्या करा है जो कि बहुत ही अच्छा प्रसन है करा कि गडित को कहा जाता है क्या कहा जाता है विद्यार्थियों कर दोसमन कह जाता है सक्तिसालियों की सक्ति का जाता है मन की भासा का जाता है या फिर मस्तिस्क का ब्याम का जाता है तो राइट एंसर यहां पर हमारा छठे का क्या होगा जल्दी से बताइए जी राइट एंसर यहां पर क्या होगा देखिए मन की भासा तो नहीं हो सकती सक्ति सालियों की सकती भी नहीं हो सकती जो सकती सली होता है मन की भासा नहीं होता है ठीक गडित होता तो मैं की भाशा मॉन चलता कि भाष नियूंब हो जाएगा था उटानों हो चानाी वाव फके भाव पर निव committees सद्टेख संग्या तो यहां पर यह करता है। यूजर्ण एक उद्देश पूर किरिया को इसे días दो कर समाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है गड़ित सिक्षण की योजना बीधी की उक्त परिभासा किस ने दिये तो पहला करा कि किल पैट्रिक ने किया है दूसरा थांडाइक ने किया है चौथा करा है कुरू एन कुरून है चौथा करा है कि इसकी नर ने तो राइट पहले के साथ जाएगा यहां पर आगे बढ़ते हैं आठमा परसन यह करा है कि वह उद्देश जो सिच्छक गड़ित पढ़ाने के बाद कच्छा में ही प्राप्त कर लेता है उसे कहा दाता है अब देखिए यह परसन आपका मनो विज्ञान में भी कई बार आ चुका है स्कृत का उद्देश होता है समाजी उद्देश नी आपकी मनतिक सोचने ऑर दर्क की विक्सित करने का उद्देश होता है तो राइस नouseन चींगने सीखने से जाएगा अप सिच्छा से उगआ तुछ आफ इसे होते हैं जो अपर की सभी था उसमें अपवाद था। चाहिए जिसे चाहतरों के गड़ित अस्थर में को बढ़ाया जा सके? उपर दृष्टी कोड है किसका है माध्मिक सिच्छ बोड का यह दृष्टी कोड पर बढ़ाना चाहिए ऐसे गड़ितर शिछन का निर्मार कर कंग जिससे कि सभी वालक यह पढ़ सके या फिर मुदालिय आयोक का है या फिर सिच्छा निती 1986 का है या फिर का राय की राधा कृष्णन का है तो राय टेंसर यहां पर क्या होगा जल्दी से बताएं कि 9 में का राय टेंसर होगा जी देखे यह यहां पर सिछा नीति यहां पर NCF सिछा नीति जो गया था हमारा 1986 गया था उसमें जाएगा राय टेंसर यहां पर सिछा नीति लाइक कर दिजिए और सभी लोग एक बार क्या करिए अच्छे से परसनों को सोचे समझी एक क्या कराया पर इसके बात कराया की गड़ित सिक्षण में सिच्छक को निमलिखित बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए यहां पर देख लिजिए तीके यहां पर पहला कराया कि चाहिए यहां पर आननद की प्राप्थि ना हो गड़ित की जो ती नहीं होना चाहिए मानसेον के नसे कंस्क्रा बचंते है आपकी समंधित हो जाएगा जो की राइट इंसर है जाती परतिष्टा का उपाया यानिशन को सभी को एक समार लेंके चलना चाहिए और अनांद की प्राप्ति नहीं होनी चाहिए बालक की बोधिक विकास की प्राप्ति के लिए होनी चाहिए राइट एंसर जाएगा नेक्ष परसन पर आगे बढ़ते हैं यहां पर गिरामें परसन पर देखनें 11 कमारा क्या करा है और सभी लोग एक बार सब्रें बितान नाश्रों बोद्ति प्रेंच कोंए कि लोग गारए खो neighborhood नेक्श परिता सब्सक्राइब कि ब्लें दो अशन मार gefष जिए है कि जो बाला जो जुब जो इस एक तो परियोग को रहा है जिसका परियोग बालग अपने लेंदन में करता है उसका क्या भागत पहला करा कि संख्याओं का हिसाप लगाना दूसरा करा जोड़ और बाकी जोड़ का मतलब इह है और बाकी मतलब घटाना थीक है समाइब यहां पर समी करणों को हल करना तो आप लोग कई बार मिल चुका है सीट में और टेट में भी मिल चुका है तो इस परसनों को आप लोग याद करेगा और इस परसन को याद रखीगा का जहां पर भी कहीं दिया हूँ अगर और अप्सक्ण में खोजी है कि बैंक कहीं कारेपरारादी के जाज सब्सक्णा कि तो बढ़ारी गडित के अंतर गताता है राइट एंसर जायागा चोथे किसा जाएगा तेयरह में परसंट पी आगे बढ़ते हैं ज चाहते हैं गड़ित मापन परिमार तथा दिशा का है यहां किया है यहां पर रिक्ट स्ठान है समाज है बिज्ञान है परियोग है तो इसका स्थां सब्सक्राइब करा सब्सक्राइब यह समुह ही तो होता है एक कारी ही तो होता है जिसके द्वारा क्या किया जाता है आप एक नए योजना of प्रियुग यह किर सब्द्राधा गर्णारी बढ़े पर आप पर जाएगा इसका देखिए यहां पर प्रिमार और दीशा की बात किया है तो आप क्या करते हैं एक समू का निर्माल करते हैं तो किसी ना किसी से पूछते हैं तो यहां पर राइट टेसरे का जाएगा नेक्ट परसन है करा या जल्दिस बताई कि इन सभी में से राइट राइट टेंसर ऑँ नाइब कि आपसेन में तुम्म thou पलोगों को एक जाँड क की हरुएक यह पर 99% सभी सई होता है तो राइट चौफेय만 शीने का 13 quoi ये जब देखिए गा की जो भी परस्ट आपको पहले आता है चैकर जो भी स्भी आपका मजबूत है पहले क्या करिए उस सब्जेकцо स्वाल्व करने का परियास करिए और उसमें पहले यह डूड़िए कि सभी कहां है और एक और दो कहां है तो यह से प्रसन आप लोगों को सही होते हैं अगर आपको नहीं आ रहा है तो सीधे-सीधे आप यह तो एक तीन को ही मारते जाए या फिर दो ही परसन को साब करते अंकित प्रसनों को हल करने की विद्यार्थियों की को निधारित शुतर बताना और तो इसको तो आप लोगों को पहले ही बता दिया है कि जो अनुसार जो भी सिधान जो भी सिच्छन जो भी सिच्छन के इंदरीत होनी चाहिए जी किलों को पढ़ा रहा तो इसके अनुसार ही जाएक यह भी होगा और पाठ पुस्तक नृता नगंताहे कि पंठ पुष्टक कि का नजरिया ओहीं से बदलता है अगरांच पुष्टक जो होता है आपका कठीन होगा गधीन होगा तो बाल किया करेगा उसमें रूची flavors नहीं लेगा तो यह भी हमारा पाला से दूसरा से थीसरा तो अगर 30 और यह तो दिखने पर करने के स ese Weak करके सीखने बाल पर क्रभम करने कीब ना करे यह तो आपको देखना सुत्रियाद करने की बात क्या है जो कि रटन्त प्रणाली से होगा और यह भी नहीं होगा सवाल करने के सवाल करने और करके सीखने में आप लोगों को सॉल्व करना है कि कौन सा राइट एंसर होगा इसमें से तीसरे और चोथे और यहाँ पर दूसरे में से, तो रायट एंसर का अगर जल्दी से बताईए- कि फाला से योगा दूसरा थिसरा याफी चोथा, इसका रायट एंसर आप लोगi कमेंड बख्स में देंगे, कहां देंगी, आप लोग तो पहले बता दें कि जो भाई बार चनल को सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब करने के साथ वेल आइकन का भी बटन दबाएं और अपने ग्रूपों में एक बार सेर करिए ताकि अधिक से अधिक लोग आ जाएं ठीक है चलिए नेक्ट आप लोगों को देख लेते हैं उत् का राइट एंसर था तो यहां पर देखिए पहला दिलिब कोली जी का आया की यहां पे सही होगा और यहां पर राजुशिंग्या यादो जी का भी आया की आज yers झालरा का दुसरा सही होगा अधरमेंदर कुमार जी का लेacje कुछा अर्फीन य। यौ कि राइट जे को सेमज़ें 50 जु करें यहां पर आगया है कि 18 का दूसरा जो की डालफीन जो होती है हमारी राष्टी जली जी घोशित किया गया है और इसे ही अंद मचली के रूप में भी घोशित किया गया है अब देखिए आर्थी पांडे जी का भी देखिया गया है कि आज तो सारे सही है जो की बहुत ही इसरी से चोथी बार कराई जा रहे हैं तो आप लोग परसन तो ऐसे ही गलत नहीं होना चाहिए और देखिए यहां पर रिया जी का भी देखिए डॉल्फिन होगा अठारा का यहां पर दूसरा है जो की राइट एंसर है और कल की क्लास क्यों नहीं चली देखिए कल परतन है ठीक है सजी उसे सजी उसे जितने भी परतन है nc rt से अगली कलास में चलाई जाएगे nc rt कुसमें अधिक सधिक लोग आिएगा और सी भी कर देजगा अपने इपने ग्रूपों में देखिए आठी जी का यहां पर आरती जी का आया है इनसर है पुजा जी का भी दिलिब कोली जी का भी थैंक्यू सुमच आपको भी क्योंकि आप लोगों ने बहुत ही अच्छी तरीके से पुरस्णों को सवाल किया अगे बढ़ते हैं आरती जी का आद मेरे 18 में 18 सही हुए हैं बस आप लोगों ने बताया नहीं है कि कितने लोगा सही हुआ है यहां पर 18 क दूसरा जो की राइट एंसर है वैसनों जी का भी 18 में यहां पर 18 में 18 सही है सभी लोगों का 18 में 18 सही हों जो की बहुत ही उच्छ इसकोर रहा आप लोगा आप लोगों ने बताया नहीं कि बंदना जी का भी आगया अठार का सोरी यहां पर थैंक्यू वह लिए हैं जो की इनको भी थैंक्यू और यहां पर देखिए सहिता जी का भी 18 का दूसरा है जो की बहुत ही अच्छा रहा आप लोगों का इसको आप लोगों को बस याद कर लिजे कि आप लोगों ने इन परसनों को पहले ही सौल कर चुके हैं तो उस परसनों को देखते ही क्या करिए इनका दूसरा और यहां पर देख लगा है उत्तर नीचे दिए गया है उससे बता दें कि आप लोग इसका उत्तर कमेंट बाक्स में जरूर बताइगा कि एंसेव दोजर बल देता है इसका एंसर आप लोग को कहां बताना है कमेंट में बताना है ठीक है कमेंट में बताना है कि इसका एंसर क्या होगा और इसकी राइट एंसर आप लोग कमेंट बाक्स में दीजिए का और अगली क्लास जो है सज्जीव पर NCRT पर चलाई जाए या फिर नहीं चलाई जाए न तेने बाद, गुननाइट.